पुरे दे से मैंसे चला गया जैसे मैं मुख्यमंती बना जाना जाता हूँ इसले सब कुछ हो रहा है तो मैंने टै किया है अब मैं इस मावर के अंदर चुनावनी डड़ूंगा ही मेरे अप्रेट नमस्कार आप सबका स्वागाते हमारे चेनल नेक्स्ट नाए नियूस पर में अनाम है दीपक गुपता राजिस्थान में एक साथ कई विधायकों ने इस्तिफा दिया जिसकी संख्या 90 प्लस बताए गई थी भारती जनता पार्टी का ये कहना है कि सरकार अल्प मत में यानि सरकार के ज़्यादातर विधायकों ने इस्तिफा दे दिया है तो सरकार गिर चुकी है मद्यवदी चुनाव की तैयारी की जाए लेकिन बाणवे विधायकों के जो इस्तिफा की खबर सामने आई आखिर उसके नियम क्या कहते है क्या सचमुच उनका इस्तिफा कबूल हो चुका है क्या गहलोष सरकार गिर चुकी है कल अशोग गहलोष और सचिन पालेट दोनों ने आला कमान सोनिया गांदी से मुलाकात की अशोग गहलोष ने माफी मांगे इस पूरे घटना खरम को लेते वे और साथी साथ कांगरेस अध्यक्ष के चुनाप से भी पैर पीछे खिंच लिए तो वहीं दूसरी तरफ यहां पर बात करें सचिन पालेट को ये आश्वासन दिया गया कि कांगरेस में और राजिस् उनके इस्तीफे पर महर लगाकर सभी विधायों का इस्तीफा कबूल करके सरकार गिरा देंगे ये अपने आप में बहुत बड़ा सवाल है लेकिन पहले आप गहलोष का वबयान सुन लीजिए जो कल उनने सोनिया गांदी से मुलाकात करने के बाद बाते कहीं जिससे आपक के लिए आपके लिए आसान कर देते हैं समझना कि आखिर बाड़े विधायों का इस्तीफा कबूल हुआ है क्या सरकार गिर चुकी है क्या चुनाव होगा राजिस्तान में तो पहले आप गहलोष का बयान सुनें कौंगेस अज़क तुन्याजी के साथ में मैंने बैठ करके पूरी बात्चीत करीं क्यूंकि जिस्तेकार से पिछे पच्चात साथ में मुझे अवेशा कौंगेस पार्टी ने इंद्याजी के वक्स से ही राजीव जी थे चाहिए वो बाद में सोने जी आ गई बिजमें नर्थिम्राजी प्रगार मंदे बने एक वपादास सिपाई के रुमें में काम चलिया और मुझे हमेशा मेरे विश्वाज करके मुझे ज और चाहिए मैं एयाइस्टी के महमती बनाओं और चाहिए मैं चुनेरी का आशिरवास से तीसी पार मुख्यमती बनाओं राओ जी भी जब फैसला किया राओ जी ने वो तमाम जो सणेवों में भूलनी सकता हूं उसके बावरूत भी जो घटना हुई पर्सों के रोज दो दिन पहले वो घटना इत्ता है विला के रख दिया हम सबको मुझे जो दुख है वो में जान सकता हूं क्योंकि पुरे देश से मैं से चला गया जैसे मैं मुख्यमती बना जाना चाहता हूं इसलिए सब कुछ हो रहा है मैंने सुनिया जी से भी सौरी फिल किया है माफी घूंकि एक सिंपल प्रसाव जो होता है एक लाइन का तो परंपर हमारी है कि एक लाइन परसाव तंकरते ही करते हैं हर मिटिंग घंदे करते हैं कि चुना हूं चाहे मुख्य मंतरी के बारे मोगी को एक ऐसला करना हो एक फैसला करता हुक्त मैं, एक लागे परस्ताभ करने का हमारे हां हमेसला से ही काईदयर आख अप सबको मालूम है दुर्भागे से उस पर ऐसी चीज भंगए, वो परसौप पास पॉपाया क्योंकि मैं तो मेरी मुख्यमंति होने के बावरोज भी मैं एक परस्टाव एक लाइन का जो हमारी परंपरा है पहली बार वो परंपरा के अन्तकत उस परस्टाव पास नहीं होगा इस बात के मुझे तुक हमेजा जिंदगी पर रहेगा और मैंने प्रणा मैंने सोने जिसे भी सौरी फिल किया है कि मैं उस काम में काम में अमनी होगा ठीक है ओगे बाद सब्सक्राइब देखिए यह गटना जो हुई है इस गटना ने के इस तरह महिए दे दिये पूरे देश के अंतर और मीडिया भी हमारे जो है कई बार किंग बेकर बन जाता है कई बार वो मीडिया अप्रेंगाई के साथ मैं जो देश का रात है शांती सब्सक्राइब पुरे मुल्क को और इंसा की किमत में नहीं होनी चाहिए उस बाहुत में को चलने हैं और दूजिल तरफ मैंने उनसे मिला कोची मिला करके रिक्वेस्ट की काम अध्यक्त कर्षिना डढ़ें आखिर में अश्रीकार कर दिया मैं मे मैंने का वही जो सबकी भावना है कारिकर्टाओं की नेताओं की तो मैं फी चुना ड़ूंगा यह मैंने का था तुनिया और अब क्योंकि कल पर्तू क्यों करतना होई है और मेरी मॉर्ड रेस्पॉंजिबिटी थी कुछ पर्ष्णा पार होता तो मैंने तय किया है अब मैं इस मावर के अंदे चुनावनी ड़ूंगा यह मैं फैंस मैंने निहीं करूँगा यह सोने गांदी नहीं करेगी तो यह दिस करेगी थी कि यह देखा आप सभी ने किस तरीके से अश्चोग गेलोत ने कुछ बड़ी बाते रग दी है अला कमान से मुलाकात की बात लेकिन आ पर सारी बाते कही गई गई कि विधायकों ने टाइब फॉर्मेट में इस्तिफा दिया है। पर सारी करिया नियम के अध्याय 21 के नियम 173 में सदस्य के त्याग पत्र देने के नियम का उलेख है। हाँ यह जरूर है कि विधायक खुद विधानसभा अध्यक्ष के सामने जाकर पेश होकर अपने इस्तिफा वापस लेने की जानकारी लिखित में लेकिन यह बात तब तक संभवत कहीं ना कहीं है जब तक अध्यक्ष ने इस्तिफा सुईकार नहीं किया हो। चोदरी ने खुद विधानसभा को जाकर यह इस्तिफा नहीं सोपता इसलिए इसको कार रिवाई के तहट देखा गया। अब बिजेपी ने कहा कि सरकार अलप मत मैं है तो यानि कि सरकार गिर चुकी और बाणवे कांग्रेस और नुर्दर्लिय विधायों को ने इस विधानसभा देख घर जाकर इस्तिफा सोपते हैं इन इस्तिफा को लेकर तीन दिन बाद भी विधानसभा सचेवाले ने इस्त जोशी के हाथ में ताकत है और अभी तक इस्तिती साफ नहीं हो रही कि जो इस्तिफे सोपे गए थे उन इस्तिफे को क्या होगा और किस तरीके से आने वाले वक्त में उनको लेकर यहां पर तमाम बाते निकल कर सामने आती हैं तो राजिस्थान का सियासी घटना करम लगातार जारी है और इसी सियासी घटना करम के बीच इस ताजा जानकारी थी कि नियम ये कहते हैं कि अगर इस्तिफा खुच जाकर सोपा है तो उसको तुरंद कबूल करना चाहिए और सरकार पे जो भी असर पड़ेगा वो बात की बात है लेकिन अगर खुच जाकर सोपा था चाया वो चेटर की संख्या हो या बाणवे की संख्या चेटर भले गहलोत खेमेके और बाकि निर्दली विधायकों लेकिन यहाँ पर तमाम जानकारी सामने है इसमें से कुछ विधायकों ने ये भी कहा है कि उनसे जबरदस्ती स्तिफा दिला आए गया इसमें से कुछ ने ये कह पता ही नहीं था कि हमारा इस्तिफा हो रहा है तो यह थी पूरी जानकारी उम्हिद करते हैं, जानकारी पसंद आई होगे अब सीपी जोशे के हाथ में कि उनका आखरी फैसला क्या होता है, सोन्या गांधी टाइक करेंगी, राजिस्तान का सीम कॉर होता है, लेकिन सीपी झाल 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 झाल